Hello students, welcome to MOS classes. इस वीडियो में हम सेवेंथ क्लास हिस्ट्री NCERT की जो नई बुक है उसके chapter number eight eighteen century political formations के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को डिस्कस करेंगे। तो इस चैप्टर में हमने जो पुरानी बुक थी उसके भी सभी क्वेश्चंस को और जो नई बुक है उसके भी सभी क्वेश्चंस को इसमें एक साथ ही बना दिया है। यानी अगर आपके पास पुरानी NCERT बुक है तो आपके वो सारे क्वेश्चन इसमें मिल जाएँगे, और अगर आपके पास नई NCERT बुक है तो वो सारे क्वेश्चंस भी आपको इसी में मिल जाएँगे। तो क्वेश्चन नंबर वन है मैच द फॉलोइंग, और यहाँ पर हमें ये दो कॉलम्स दिए गए हैं। इस कॉलम में देखिए क्या है, सूबेदार, फौजदार, इजारदार, मिस्र, चौथ, कुनबीस और उमरा। और यहाँ देखिए a revenue farmer, a high noble, provincial governor, Maratha peasant warriors, a Mughal military commander, a bank of Sikh warriors, a band of Sikh warriors, tax levied by the Marathas. अब हमें इनको मैच करना है। तो सूबेदार के आगे आप लिखेंगे प्रोविंशियल गवर्नर, ठीक है। सूबेदार का मतलब होता था जो किसी सूबे का गवर्नर होता था, सूबा मतलब प्रोविंशियल, तो सूबेदार के आगे प्रोविंशियल गवर्नर। फौजदार क्या होता था, जो मुगल मिलिट्री कमांडर होता था, तो फौजदार के आगे आप लिखेंगे मुगल मिलिट्री कमांडर। उसके बाद इजारदार क्या होता था, अ रेवेन्यू फार्मर। मिस्र का मतलब क्या होता था, a band of Sikh warriors, Sikh warriors, ठीक है। फिर चौथ का मतलब tax levied by the Marathas, यानी मराठा मराठास के द्वारा जो टैक्स लगाया जाता था उसे चौथ कहते थे। फिर कुनबिस का क्या मतलब होता था, मराठा पीजेंट वॉरियर्स, ठीक है। उमरा मतलब जो ये हाई नोबल होते थे मुगलों के दरबार में, उनको उमरा कहा जाता था। तो उमरा के आगे आप लिखेंगे हाई नोबल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है fill in the blanks. A part में हमें दिया गया है Aurangzeb fought a protracted war in the dash. Protracted मतलब बढ़ाने के लिए, अपने राज्य को बढ़ाने के लिए औरंगजेब ने कहां पर फाइट की थी, कहां वॉर की थी। तो इसके आंसर में आप लिखेंगे डेक्कन, यानी डेक्कन का जो एरिया था वहां पर औरंगजेब ने वॉर की थी अपने राज्य को बढ़ाने के लिए। उसके बाद B part, Umra and Jagirdars constituted powerful sections of the Mughal dash, यानी कि उमरा और जागीरदार जो थे ये मुगल के कौन से पार्ट को के कौन मुगल के कौन से पार्ट का पावरफुल हिस्सा थे। तो इसके आंसर में आप लिखेंगे एडमिनिस्ट्रेशन, यानी मुगल एडमिनिस्ट्रेशन जो था उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही पावरफुल पार्ट थे उमरा और जागीरदार्स। तो यहाँ आंसर में आएगा एडमिनिस्ट्रेशन। उसके बाद C part, Asaf Jah founded the Hyderabad state in dash, यानी हैदराबाद स्टेट की स्थापना आसिफ जहां ने कौन से सन में की थी, सन 1724 में। तो यहाँ पर आप लिखेंगे 1724 सन 1724। D part, the founder of the Awadh state was dash, यानी अवध स्टेट की स्थापना किसने की थी। तो यहाँ आंसर में आप लिखेंगे सादत खान। सादत खान ने अवध स्टेट की स्थापना की थी।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स। तो यहाँ पर हमें कुछ स्टेटमेंट्स दी गई है, हमें ये बताना है कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है और कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है। तो ए पार्ट में हमें दिया गया है नादिर शाह इन्वेडेड बंगाल, यानी नादिर शाह ने बंगाल में इन्वेड किया था, बंगाल पे हमला किया है, बंगाल में घुसपैठ की थी। तो ये स्टेटमेंट गलत है, नादिर शाह ने बंगाल में इन्वेड नहीं किया था, तो ये गलत स्टेटमेंट है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे फॉल्स। बी पार्ट में हमें दिया गया है Sawai Raja Jai Singh was the ruler of Indore, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि सवाई राजा जय सिंह इंदौर के रूलर नहीं थे, तो यहाँ आप लिखेंगे फॉल्स। तो पहले दो तो फॉल्स हो गए। अब C part, Guru Gobind Singh was the tenth guru of the Sikhs, यानी कि जो गुरु गोबिंद सिंह थे वो सिखों के दसवें गुरु थे, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे ट्रू। उसके बाद D part, Poona became the capital of Marathas in the eighteen century, यानी कि एटीन सेंचुरी में जो पूना था वो मराठास का कैपिटल बन गया, तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, तो इसके आंसर में आप लिखेंगे ट्रू। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है what were the offices held by Saadat Khan, यानी कि सादत खान के अंडर में कौन कौन से ऑफिसेज आते थे। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे Saadat Khan held the offices of Subedari, Diwani and Faujdari, यानी कि सूबेदारी का जो डिपार्टमेंट था, दीवानी का जो डिपार्टमेंट था और फौजदारी का जो डिपार्टमेंट था, ये सादत खान के अंडर आते थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है why did the Nawabs of Awadh and Bengal try to do away with the Jagirdari system, यानी कि जो अवध के नवाब थे और बंगाल के जो नवाब थे, ये जागीरदारी सिस्टम को खत्म क्यों करना चाह रहे थे या जागीरदारी सिस्टम को हटाना क्यों चाहते थे। एक्चुअली मुगलों के द्वारा ये जागीरदारी सिस्टम लाया गया था और ये इनका बहुत प्रभाव होता था अलग अलग राज्यों में। अब क्योंकि अवध और बंगाल में अब नवाब आ रहे थे, इस तरीके से राज्य बन रहे थे, तो ये नवाब ऑफ अवध एंड बंगाल ये चाहते थे कि जागीरदारी सिस्टम उनके यहाँ पर ना रहे, जिससे कि उनके राज्यों में मुगल्स का जो प्रभाव है वो कम हो जाए। तो इसीलिए वो नहीं चाहते थे कि उनके यहाँ जागीरदारी सिस्टम रहे। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे Nawabs of Awadh and Bengal tried to do away with the Jagirdari system because they wanted to reduce the Mughal influence in their kingdoms, यानी कि अवध के नवाब और बंगाल के नवाब जागीरदारी सिस्टम को खत्म करना चाह रहे थे क्योंकि वो मुगलों का जो प्रभाव था उनके राज्यों में उसको कम करना चाहते थे। और मुगलों का प्रभाव कम कब हो सकता था? जब वो जागीरदारी सिस्टम को वहां पर हटा देते या कम कर देते या रोक देते, इसलिए वो जागीरदारी सिस्टम को पसंद नहीं करते थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है how were the Sikhs organised in the eighteen century, यानी कि एटीन सेंचुरी में सिख कैसे ऑर्गेनाइज्ड हुए, सिखों ने कैसे खुद को ऑर्गेनाइज्ड किया यानी एकजुट किया। तो इसका पहला पॉइंट है after the death of Guru Gobind Singh Sikhs were mobilised by Banda Bahadur who declared their sovereign rule, यानी कि गुरु गोबिंद सिंह की मृत्यु के बाद जो सिख थे वो किनकी लीडरशिप में चले, बंदा बहादुर की लीडरशिप में, और उन्होंने खुद को एक स्वतंत्र रूल के रूप में, स्वतंत्र शासन के रूप में उन्होंने खुद को डिक्लेयर कर दिया। Second point, under a number of able leaders in the eighteenth century the Sikhs organise themselves into a number of bands called Jathas and later on misls. यानी कि बहुत सारे सामर्थ्य लीडर्स मिले उनको, बहुत सारे एबल लीडर्स मिले एटीन सेंचुरी में सिखों को, और उन्होंने खुद को एकजुट किया और फिर वो जो इनके ग्रुप बने जो सिखों के, उनको जत्था कह, कहा जाने लगा और बाद में इनको मिसल्स भी कहा जाने लगा। जो इनके ग्रुप बन गए थे सिखों के, उनको इन ये नाम दिए गए। Third point, their combined forces were known as the grand army. और इनकी जो कंबाइंड फोर्स थी सिखों की, इनको नाम दिया गया ग्रैंड आर्मी। और उसके बाद fourth point, the entire body used to meet at Amritsar at the time of Baisakhi and Diwali to take collective decisions. यानी बैसाखी और दिवाली के मौके पर ये जितने भी ग्रुप्स बने हुए थे ये अमृतसर में मिला करते थे और वहां पर ये जो ज़रूरी डिसीजन लेने होते थे वो मिलजुल कर वो उन महत्वपूर्ण निर्णयों को, उन इंपॉर्टेंट डिसीजंस को लिया करते थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है, why did Marathas want to expand beyond the Deccan. यानी कि जो मराठास थे ये डेक्कन के आगे भी क्यों अपने राज्य को एक्सपेंड करना चाहते थे। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे Marathas wanted to establish their unquestioned rule over the subcontinent. वो चाहते थे कि सब कॉन्टिनेंट में उनका राज्य इतना ताकतवर हो जाए कि कोई उनके उनके खिलाफ ना जा सके, उनका सामना ना कर सके। तो इसके लिए उन्हें अपने राज्य को बढ़ाने की जरूरत थी। तो एक तो यही रीजन था जिसकी वजह से वो डेक्कन के आगे भी अपने राज्य को बढ़ाना चाहते थे। They also earned untold booty and resources from the wars they fought. और अभी तक उन्होंने जो लड़ाइयाँ लड़ी थी उससे उन्हें बहुत सारी धन संपत्ति वहां से मिली थी। ठीक है, therefore they wanted to expand beyond Deccan. इस वजह से भी वो डेक्कन के आगे जाकर अपने राज्य को बढ़ाना चाहते थे क्योंकि उनको आगे और ज्यादा धन संपत्ति की भी आवश्यकता थी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, what were the policies adopted by Asaf Jah to strengthen his position. Hyderabad का जो रूलर था वो था असफ जहां। ठीक है, तो इसने अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए क्या पॉलिसीज अपनाई, क्या काम किए, वो हमें बताना है। तो पहला point, he brought skilled soldiers and administrators from northern India. यानी कि ये अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए नॉर्दर्न इंडिया से स्किल्ड सोल्जर्स लेकर आया और स्किल्ड एडमिनिस्ट्रेटर्स लेकर आया ताकि इसकी पोजीशन मजबूत हो सके। Second point, he appointed mansabdars and granted jagirs. यानी कि इसने मनसबदार्स को अपॉइंट किया और उनको जागीरें दी। जागीर देने का मतलब होता है कि बड़ी बड़ी हवेलियां, धन संपत्ति, जमीनें, और ये इसलिए था कि इसकी पोजीशन मजबूत हो सके। Third point, he worked independently of the Mughal empire. यानी कि मुगल एम्पायर से प्रभावित होकर बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था, इसने उनसे बिल्कुल अलग होकर, आजाद होकर अपने काम को किया।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है do you think merchants and bankers today have the kind of influence they had in the eighteen century यानी कि एटीन सेंचुरी में मर्चेंट्स और बैंकर्स का जो प्रभाव होता था, क्या वही प्रभाव आज भी है? तो पहले तो आपको ये समझना होगा कि पुराने समय में अगर हम एटीन सेंचुरी में जाते हैं तो उस समय पे मर्चेंट्स का प्रभाव ज़्यादा होता था। मर्चेंट्स जो कि चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाया करते थे, बेचते थे, व्यापार करते थे और उनके पास पैसा भी बहुत होता था तो वो लोगों को उधार भी दिया करते थे। और बैंकर्स के बैंकर्स में या बैंक्स पे उतना भरोसा लोगों का नहीं हुआ करता था। लेकिन आज के समय पे देखें तो लोग पढ़े लिखे और बैंकिंग सिस्टम भी काफ़ी विकसित हो गया है। तो आज के समय पे जो बैंकिंग सिस्टम है उस पर लोग ज़्यादा विश्वास करते हैं, जबकि पुराने समय में मर्चेंट्स का प्रभाव ज़्यादा हुआ करता था। अब इसी को ध्यान में रखते हुए हम इस आंसर को देखेंगे। During the eighteen century merchants were more influential than bankers यानी कि एटीन सेंचुरी में मर्चेंट्स का प्रभाव बैंकर्स के मुकाबले में ज़्यादा हुआ करता था। They used to provide more loan opportunities at higher interest rate और मर्चेंट्स लोगों को हाई इंटरेस्ट रेट पर ज़्यादा लोन दिया करते थे। But now with the spread of education people prefer banks which provide loans and other financial assistance at cheaper rates लेकिन अब लोग पढ़ लिख गए हैं और वो बैंक को ज़्यादा प्रेफर करते हैं लोन्स के लिए या दूसरे फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए, क्योंकि बैंकों से जो लोन मिलता है उस पर इंटरेस्ट रेट भी कम लगता है। They have different scopes of loans for different purposes अब जो बैंक होते हैं वो अलग अलग कामों के लिए अलग अलग तरीके से लोन प्रोवाइड करवा देते हैं और वो भी कम रेट पे, कम इंटरेस्ट रेट पे। So bank are more influential today than the merchants तो आज के समय में बैंक्स का जो प्रभाव है, वो मर्चेंट्स के मुकाबले बढ़ गया है, ज़्यादा हो गया है, जबकि एटीन सेंचुरी में जो मर्चेंट्स होते थे, उनका प्रभाव ज़्यादा होता था तो ये फ़र्क अब आ गया है। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.